हेलो स्टूडेंट्स, मैं मनीष शंकर तिवारी और आप लोग देख रहे हैं e-ClassesByManishSir। इस चैनल पर अभी आप लोग कक्षा 9 और कक्षा 10 का सामाजिक विज्ञान विषय का अध्ययन कर रहे हैं। अभी आपने भारतीय प्रजातंत्र की कार्यप्रणाली के अंतर्गत सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ लिया है और आज हम एक नया अध्याय शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम बात करेंगे ग्रामीण अर्थव्यवस्था और राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना और madhyapradesh के संदर्भ में वह कैसे काम कर रही है, इसके बारे में आप चर्चा करेंगे। मैं आगे बढ़ूं उसके पहले आपको बता दूं कि हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी अक्सर गांवों के बारे में बहुत सारी बातें कहा करते थे। उनके कुछ कोट हैं, उनके कुछ वाक्य गांवों के बारे में उन्होंने बहुत कुछ कहा है। जो कुछ उन्होंने कहा है, चलिए थोड़ा सा हम उनको देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा है। गांधी जी अक्सर कहते थे कि यदि भारत को जानना है, भारत को समझना है तो उसके शहरों को नहीं, उसके गांवों को देखिए, उसके गांवों के जीवन को समझिए। वो ये कहते थे कि यदि गांव को नुकसान पहुंचता है तो निश्चित रूप से वह भारत देश पर नुकसान होगा, भारत देश पर नुकसान होगा। आगे जोड़ते हुए वे अक्सर चर्चाओं में ये बोला करते थे कि यदि आपको भारत से मिलना है, भारत को जानना है, तो आपको भारत कहीं शहरों में, नगरों में नहीं मिलेगा। उसके लिए आपको उन 7 लाख गांवों में जाना पड़ेगा, तब आप समझ पाएंगे भारत माता क्या है। तो महात्मा गांधी के द्वारा जिन गांवों के बारे में बात की जाती थी, क्या हमने कभी ये समझने की कोशिश की है कि इन गांवों के लोगों का जीवन कैसा होगा, ये कैसे खाते पीते होंगे, कैसे रहते होंगे, क्या इनके पास आजीविका के पर्याप्त साधन होंगे, क्या इनके पास खाने पीने के पर्याप्त व्यवस्थाएं होंगी? क्या कभी हमने सोचा है कि ये अपना तन ढक पाने के लिए पर्याप्त कपड़े रख पाते होंगे या नहीं? आपको बता दें, 2011 की जनगणना के अनुसार आज भी 68.8% आबादी भारत देश की गांवों में ही निवास करती है। और इसीलिए हमारा ग्रामीण जीवन जो है इतना समृद्ध होना चाहिए कि गांव के लोगों को वहीं पर रोजगार उपलब्ध हो सके। वे केवल ना केवल वे केवल वहाँ पर रोजगार पाएं, बल्कि रोजगार का सृजन भी ग्रामीण स्तर पर ही होना चाहिए, जिससे इन ग्रामवासियों को कभी भी रोजगार की तलाश में अपने आजीविका के लिए पलायन करते हुए नगरों को न जाना पड़े। आप लोगों ने अभी पिछले दिनों में जब कोविड नाइन्टीन का लॉकडाउन हुआ था, जब आपने देखा कि गांवों से जो लोग शहरों में गए हुए थे, जब शहरों की स्थितियां बिगड़ी तो किस तरह से उनको पलायन होकर वापस उन्हीं गांवों में लौटना पड़ा। यदि उन गांवों में ही उनको रोजगार के पर्याप्त अवसर उपलब्ध होते तो शायद इतनी भयावह स्थिति कभी निर्मित नहीं होती। तो इन सारी चीज़ों पर हमारी सरकारों ने भी विचार विमर्श किया, उन्होंने समझा इस चीज़ को। और केंद्र की जो सरकार है, जो हमारे भारत देश की संघीय सरकार है, उसने भारत के राजपत्र 31 दिसंबर 2009 के अंतर्गत राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना 2005, जिसका नाम 2 अक्टूबर 2010 से महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना रखा गया है, उसके लिए एक गजट प्रस्ताव लेकर के आए। आज हम इसी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना के बारे में समझने और पढ़ने जा रहे हैं कि देखते हैं कि इसकी आवश्यकता क्या है, यह कैसे कार्य करती है और यदि यह कार्य करती है तो इसमें कोई कमियां आ जाएं, यदि काम करने के दौरान कोई शिकायतें करना हो तो वो किन किन स्तरों पर की जा सकती है। और अंत में हम देखेंगे राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना का भारत के संदर्भ में क्या महत्व है। चलिए हम आरंभ करते हैं। ग्रामीण अर्थव्यवस्था व राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मध्यप्रदेश के संदर्भ में। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना केवल योजना नहीं है, यह एक अधिनियम है जो भारत के ग्रामीण परिवारों में 100 दिन के रोजगार की गारंटी देता है। कैसे देता है, चलिए हम आगे समझते हैं। सबसे पहले तो हम ये समझ लें कि भारतीय अर्थव्यवस्था में विगत 30 वर्षों में, कब से कब तक, सन 1973 से सन 2003 तक, इन 30 वर्षों के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। इन 30 वर्षों में व्यापक आर्थिक परिवर्तन हुए हैं और इन परिवर्तनों के फलस्वरूप सकल घरेलू उत्पाद में कृषि, निर्माण एवं सेवा क्षेत्रों के योगदान में भी व्यापक परिवर्तन हुआ है। जब हम भारत का आर्थिक नियोजन पढ़ रहे थे, आर्थिक विकास के बारे में पढ़ रहे थे, तब हमने देखा था 2005-6 तक की स्थितियां देखी थी हमने 1950-51 से। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सन 1973 से 2003 के बीच। इन 30 वर्षों में भारत में बड़ा व्यापक परिवर्तन हुआ है अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में सकल घरेलू उत्पाद की दृष्टि से। सकल घरेलू उत्पाद में कृषि, निर्माण एवं सेवा क्षेत्र के योगदान में अभूतपूर्व वृद्धि हुई है। चलिए हम आगे इसको समझते हैं। सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र, इस तरह से विनिर्माण क्षेत्र और सेवा क्षेत्र का जो है वह योगदान रहा है। इसमें कृषि क्षेत्र, विनिर्माण क्षेत्र और सेवा क्षेत्र का योगदान किस तरह से रहा है, हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। सकल घरेलू उत्पाद में जो विनिर्माण क्षेत्र था उसका योगदान 8% के लगभग बढ़ा है, जबकि सेवा क्षेत्र का योगदान 11% बढ़ा है।
मतलब सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण क्षेत्र हो या सेवा क्षेत्र हो, दोनों के योगदान में वृद्धि हुई है, दोनों ने अपना अपना सहयोग बढ़ाया है। भले ही विनिर्माण क्षेत्र या सेवा क्षेत्र का योगदान सकल घरेलू उत्पाद में बढ़ा हो, लेकिन इसके बावजूद भी उस अनुपात में रोजगार में वृद्धि नहीं हुई है, बेरोजगारी बढ़ी है। ये सबसे बड़ी चिंता का विषय है कि रोजगार के जो अवसर निर्मित होना थे उत्पादन में वृद्धि की तुलना में, वे नहीं हो पाए हैं। आर्थिक विकास वाले अध्याय में हम लोग चर्चा कर रहे थे और ये बोल रहे थे कि जब उत्पादन बढ़ता है तो क्या होता है, उत्पादन बढ़ता है तो रोजगार बढ़ते हैं, रोजगार बढ़ते हैं तो उपभोग की शक्ति बढ़ती है, सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि होती है, राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं ये ड्रॉबैक्स होते हैं, एक्चुअल में नियोजन के ड्रॉबैक्स के अंतर्गत आते हैं। तो ड्रॉबैक्स में हमने क्या देखा यहाँ पर कि सकल घरेलू उत्पाद में निर्माण क्षेत्र हो या सेवा क्षेत्र हो, इनका योगदान तो बढ़ा है, लेकिन जितना योगदान बढ़ा है उस अनुपात में रोजगार में वृद्धि नहीं हुई है, रोजगार सृजित नहीं हुए हैं, रोजगार के अवसर लोगों को उपलब्ध नहीं हुए हैं। आठ प्रतिशत निर्माण क्षेत्र बढ़ा, ग्यारह प्रतिशत सेवा क्षेत्र बढ़ा, लेकिन उतना रोजगार उपलब्ध नहीं हो पाया। विनिर्माण क्षेत्र से केवल ढाई गुना रोजगारों का सृजन हुआ, जबकि सेवा क्षेत्र से सिर्फ तीन गुना रोजगारों का सृजन हो पाया। अब हम अगर अलग-अलग क्षेत्रों की बात करते हैं, कृषि क्षेत्र, विनिर्माण क्षेत्र और सेवा क्षेत्र के बारे में, सन उन्नीस सौ तिहत्तर की स्थिति में बात करते हैं। क्योंकि हम तीस वर्षों का तुलनात्मक अध्ययन कर रहे हैं तो हम देखते हैं यहाँ पर उन्नीस सौ तिहत्तर की स्थिति में उन्नीस सौ तिहत्तर में सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र का जो योगदान था वह पैंतालीस प्रतिशत था, जबकि विनिर्माण क्षेत्र का योगदान तीस प्रतिशत और सेवा क्षेत्र का योगदान पच्चीस प्रतिशत था। ठीक है, जब इनका इतना योगदान था तो उन्नीस सौ तिहत्तर में कृषि क्षेत्र से कितने रोजगार सृजित होते थे? लगभग पचहत्तर प्रतिशत, जबकि विनिर्माण क्षेत्र से दस प्रतिशत और सेवा क्षेत्र से पंद्रह प्रतिशत रोजगार का सृजन हुआ करता था सन उन्नीस सौ तिहत्तर में। अब हम आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार तीन की स्थिति में आते हैं। जब हम दो हज़ार तीन में पहुंचते हैं तब सेवा क्षेत्र का जो योगदान है वो बढ़कर कितना हो जाता है? पचास प्रतिशत, और विनिर्माण क्षेत्र तीस प्रतिशत पर रहा आता है, जबकि कृषि क्षेत्र का योगदान सकल घरेलू उत्पाद में घट जाता है। पहले कितना था? पैंतालीस प्रतिशत था, अब आधा हो गया लगभग बाईस प्रतिशत। अब देखते हैं कि बाईस प्रतिशत होने के बावजूद भी कृषि क्षेत्र कितना रोजगार प्रदान कर रही थी, तो ये देखिए साठ प्रतिशत। मतलब उन्नीस सौ तिहत्तर में जब कृषि क्षेत्र, जब कृषि क्षेत्र का योगदान पैंतालीस प्रतिशत था तब रोजगार सृजन पचहत्तर प्रतिशत था, जबकि 2003 में जब कृषि क्षेत्र का योगदान आधा हो गया, 22% रह गया, तब भी रोजगार सृजन के अवसर जो है वे कितने रहे? 60%। इसका तात्पर्य यह है कि कृषि क्षेत्र में कार्यरत व्यक्ति आवश्यकता से अधिक हैं। साफ है, आवश्यकता से अधिक व्यक्ति कार्य कर रहे हैं। इससे स्पष्ट है कि कृषि क्षेत्र में कार्यरत व्यक्ति आवश्यकता से अधिक हैं। इनमें से कुछ लोगों को अन्यत्र रोजगार से जोड़ा भी जाए तो भी कृषि उत्पादन प्रभावित नहीं होगा। अब यह स्थिति ग्रामीण अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी के स्वरूप को दर्शाती है, जिसमें प्रच्छन्न बेरोजगारी, आंशिक बेरोजगारी और अल्प बेरोजगारी की समस्याएं व्याप्त हैं। अब ये प्रच्छन्न बेरोजगारी, आंशिक बेरोजगारी और अल्प बेरोजगारी क्या है, ये कभी हम आगे डिस्कस करेंगे अगले वीडियोस में। इन समस्याओं के कारण ग्रामीण परिवारों को जो समस्याएं सामने आती हैं वो कौन-कौन सी है, इसको हम समझ लेते हैं। तो आप लोगों ने पिछले 30 सालों का जो तुलनात्मक अध्ययन है उसको आपने किया। 1973 में भारतीय अर्थव्यवस्था में सकल घरेलू उत्पाद के लिए कृषि क्षेत्र का योगदान 45% था और वह लोगों को और वह 75% लोगों को रोजगार प्रदान करती थी। जबकि 30 साल बाद 2003 में जब हम देखते हैं तो कृषि क्षेत्र का योगदान आधा हो जाता है सकल घरेलू उत्पाद में, लेकिन अभी भी खेती रोजगार देने में अव्वल है। जबकि ये कहा जाता है कि यदि हमें विकसित राष्ट्र की श्रेणी में खड़ा होना है तो कृषि पर निर्भरता कम करते हुए निर्माण क्षेत्र, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर, सेवा क्षेत्र के योगदान को हमें बढ़ाना होगा। हालांकि सेवा क्षेत्र और निर्माण क्षेत्र का योगदान बढ़ा है, लेकिन रोजगार के अवसर उपलब्ध नहीं हुए हैं। जब ऐसा नहीं हो पाया है तो क्या हुआ, गांव में बेरोजगारी की स्थिति दिखने लगी। प्रच्छन्न बेरोजगारी, आंशिक बेरोजगारी, अल्प बेरोजगारी। जब इस तरह की बेरोजगारियां ग्रामीण क्षेत्रों में नज़र आने लगी तो ग्रामीणों में जो समस्याएं आती थीं वो कुछ इस तरह की होती थीं। चलिए हम उन्हें समझते हैं। पहला, रोजगार के पर्याप्त साधनों की कमी। कृषि में आवश्यकता से अधिक व्यक्तियों के लिप्त होने के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में श्रम का उचित मूल्य नहीं मिलता है। इससे ग्रामीण परिवार गरीबी और भुखमरी जैसी समस्याओं से जूझते रहते हैं। स्वाभाविक है, जब एक ही काम को करने वाले 10 लोग मौजूद हों, जबकि वो काम 2 लोगों से हो सकता है और 10 लोग मौजूद हों, तो जो काम कराने वाला है वह मजदूरी कम देगा। आगे देखते हैं, ग्रामीण अंचल में रोजगार के सीमित अवसर होने के कारण ग्रामीण परिवार आर्थिक रूप से असुरक्षित रहते हैं। सही है कि ग्रामीण क्षेत्रों में क्या होता है, रोजगार के अवसर पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं होते हैं और इस वजह से ग्रामीणों को भविष्य में यदि पैसे धेले की ज़रूरत पड़ जाए तो उनके पास बैलेंस नहीं होता है। यह बहुत बड़ी समस्या ग्रामीण क्षेत्रों में देखने में आती है।
स्थानीय स्तर पर रोजगार उपलब्ध नहीं होने के कारण जो ज़रूरतें हैं उनको पूरा करने के लिए ग्राम के लोग क्या करते हैं, नगरीय क्षेत्रों की ओर पलायन कर जाते हैं। और जब वे नगरीय क्षेत्रों में पलायन करते हैं तो उससे अनेक प्रकार की सामाजिक और आर्थिक समस्याएं उत्पन्न होती हैं, क्योंकि काम करने वाले लोग गांव से शहरों में चले जाते हैं और गांव में रह जाते हैं बुजुर्ग लोग, जिनको अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा और भी सामाजिक आर्थिक समस्याएं हैं जिनको आप अपने स्तर पर जानने की कोशिश कीजिए। ये आज का आपका होमवर्क है। चौथा बिंदु हम देखते हैं जो समस्या आती है ग्रामीणों के बीच में, वो होती है रोजगार के सीमित अवसर होने के कारण ग्रामीण महिलाओं की श्रम की जो कीमत है और उनका जो दोहन है वो नहीं हो पाता। ग्रामीण महिलाओं को श्रम की कीमत कम मिलती है और जितना वो श्रम कर सकती हैं उतना उनसे श्रम लिया नहीं जाता है। आजीविका के लिए मूलभूत आवश्यकताओं की कमी के कारण भी रोजगार के नए अवसर विकसित नहीं होते हैं और इससे परिवारों का जीवन स्तर भी सुधर नहीं पाता है। ये जो आप लोगों ने समस्याओं को देखा और समझा, तो इन समस्याओं के समाधान के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि ग्रामीणों को आर्थिक रूप से संबल प्रदान किया जाए। और आर्थिक रूप से संबल प्रदान करने का सबसे ज्ञात तरीका क्या है? राहत कार्य के रूप में रोजगार उपलब्ध कराया जाना। जब उनको रोजगार मिलेगा तो चार पैसे की आवक होगी और जब चार पैसे की आवक होगी तो आर्थिक स्थिति में उनके सुधार होगा। और रोजगार उपलब्ध कराने के लिए ये भी ध्यान रखा जाए कि जो रोजगार उन ग्रामीणों को उपलब्ध हो वह उनके ग्रामीण अंचलों में ही उपलब्ध हो। बस इसी चीज़ को ध्यान में रखकर राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना या राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम को सरकार लेकर आई। चलिए हम देखते हैं राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना के मूल उद्देश्य क्या है। इस योजना का उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्र में निवासरत प्रत्येक परिवार के एक वयस्क व्यक्ति को, जो अब कुशल मानव श्रम करने हेतु तैयार है, एक वित्तीय वर्ष में कम से कम 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराना। और दूसरा है ग्रामीण क्षेत्र में स्थायी परिसंपत्तियों का सृजन करना। मतलब सीधी सी बात है कि गांव के हर परिवार को 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराना है और गांव के क्षेत्र में ही स्थायी परिसंपत्तियों का, अधोसंरचनाओं का निर्माण करना है। राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना पूरे देश के साथ madhyapradesh में भी लागू हुई थी। madhyapradesh में राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना की क्या-क्या विशेषताएं हैं, चलिए उनमें कुछ चर्चा करते हैं। जैसे पहला बिंदु है, राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना में कार्य का जो उपलब्धता है, कार्य की जो उपलब्धता है, रोजगार की जो उपलब्धता है, वह पहले आओ पहले पाओ की स्थिति में है। और क्या इसमें विशेषताएं, चलिए हम समझते हैं। रोजगार या तो क्षेत्र में पहले से चल रहे रोजगार मूलक कार्यों में दिया जाता है या पंचायत स्तर पर सेल्फ ऑफ प्रोजेक्ट में कार्य आरंभ करते हुए दिया जाता है। इसके अलावा किसी अन्य एजेंसी द्वारा भी कोई क्रियान्वित किया जा रहा है कार्य तो उसमें भी रोजगार उपलब्ध कराया जा सकता है। मतलब रोजगार गारंटी योजना में रोजगार किसको मिलेगा? जो परिवार का व्यक्ति पहले पहुंच जाएगा पंचायत के पास कि वी नीड द वर्क, तो वो उसको काम दे दिया जाएगा। जो पहले आएगा उसको पहले काम मिलेगा। और काम कहाँ मिलेगा? तो पहले से कोई रोजगार मूलक कार्य चल रहा है क्षेत्र में, या तो वहाँ उपलब्ध करा दिया जाएगा। यदि कोई कार्य नहीं चल रहा है तो पंचायत स्तर पर पंचायत द्वारा कोई प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है निज पंचायत स्तर पर, तो उसमें कार्य दे दिया जाएगा। और अगर ऐसा भी नहीं है, इसके अलावा भी अगर लगता है कि कोई अन्य एजेंसी है जो उस क्षेत्र में कोई कार्य कर रही है, कोई प्रोजेक्ट कर रही है, और यदि वहाँ पर रोजगार उपलब्ध हैं तो वहाँ पर भी इस योजना के अंतर्गत रोजगार उपलब्ध कराया जा सकता है। रोजगार प्रदान करते समय किन बातों का ध्यान दिया जाना बहुत ज़रूरी है, इसको आप समझ लीजिए। रोजगार के लिए जो आवेदक है उसके निवास स्थान से पाँच किलोमीटर की परिधि में ही होना चाहिए रोजगार, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यदि पाँच किलोमीटर की परिधि से बाहर कोई रोजगार उपलब्ध है तो वह ग्राम पंचायत स्तर से बाहर की बात हो जाती है, तो वह रोजगार जनपद स्तर द्वारा प्रदान किया जाता है। और अपने घर से रोजगार स्थल तक जाने के लिए परिवहन भत्ता के रूप में अतिरिक्त मजदूरी 10% प्रदान की जाती है एजेंसी के द्वारा। साथ ही महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराने की प्राथमिकता दी जाती है। आवेदकों में लगभग एक तिहाई महिलाओं को लाभान्वित करने का इस योजना में प्रावधान है। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत यदि कोई निशक्त है, कोई अपंग है या बुजुर्ग व्यक्ति है, यदि वो भी आवेदन करते हैं तो उनको उनकी योग्यता और दक्षता के अनुसार काम दिया जाना है। ऐसा नहीं है कि हम उनको बोल दें कि नहीं आप दिव्यांग हैं या आप बुजुर्ग हैं आपको काम नहीं दिया जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। सभी को रोजगार प्रदान किए जाने का प्रावधान है। योजना के अंतर्गत कार्य करने वाले प्रत्येक व्यक्ति को राज्य शासन द्वारा निर्धारित या सक्षम अधिकारी द्वारा कृषि श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 के अंतर्गत निर्धारित मजदूरी पाने का हक है। महिला और पुरुष में मजदूरी को लेकर कोई भेदभाव नहीं होगा। मजदूरी का भुगतान साप्ताहिक भी हो सकता है, मैक्सिमम पंद्रह दिन में एक बार किया ही जाना है। फिर इसके अलावा काम के दौरान यदि किसी को कोई चोट लग जाती है तो उसका फ्री में इलाज किया जाएगा और यदि मृत्यु हो जाती तो उसको निर्धारित मुआवजा दिया जाएगा। गांव में जल जंगल जमीन से जुड़े मामले हैं, वहाँ पर काम और खेती, सड़क बनाने, सुधारने आदि के काम होंगे, लेकिन एक चीज़ पे रोक होगी, वो है ठेकेदारी प्रथा। मतलब किसी भी काम को ठेकेदार से नहीं करवाया जा सकता। ठेकेदारी प्रथा पूरी तरह से इस योजना में प्रतिबंधित रहेगी।
संरचना एवं गुणवत्ता के निर्धारित मापदंडों को निश्चित करते हुए मानव श्रम के स्थान पर कार्य करने वाली मशीनों का प्रयोग प्रतिबंधित होगा। उन मशीनों का प्रयोग किया जा सकता है जिनको मानव काम नहीं कर सकता, मानव श्रम द्वारा जो काम नहीं किए जा सकते वहां पर मशीन लग सकती है, लेकिन मानव को रिप्लेस करके डिस्प्लेस नहीं किया जा सकता, विस्थापित नहीं किया जा सकता मशीनों के द्वारा। योजना में पारदर्शिता बढ़ाने के लिए सोशल ऑडिटिंग का अरेंजमेंट है। गांव में काम की देखरेख के लिए निगरानी समिति भी बनाई गई है और ग्राम सभा गांव में किए जा रहे सारे काम की जांच पड़ताल करेगी, अर्थात वह यह देखेगी कि क्या काम हुए हैं, काम में कितने मजदूर लगे थे, सारे मजदूरों को मजदूरी मिली या नहीं। ये सारी बातें ग्राम पंचायत में ग्राम सभा के माध्यम से होंगी। स्कीम से संबंधित सभी जानकारी जनता को छानबीन के लिए उपलब्ध कराने की व्यवस्था भी होगी। रोजगार गारंटी योजना में सपोज कीजिए हम काम मांगने गए। जब हम काम मांगने जाएंगे तो देखा जाएगा सबसे पहले कि आपका निवास स्थान कहाँ पर है। उस निवास स्थान से पाँच किलोमीटर के एरिया में आपको काम उपलब्ध कराया जाएगा, रोजगार दिया जाएगा। सपोज करो यदि उस पाँच किलोमीटर के एरिया में आपके लिए रोजगार नहीं है तो जनपद पंचायत आपको काम उपलब्ध कराएगी और पाँच किलोमीटर से ज़्यादा दूरी पर आपके जाने और आने में जो खर्च होगा उसका भुगतान दस प्रतिशत अतिरिक्त मजदूरी देकर पूरा किया जाएगा। तो ये चीज़ समझ में आ गया। इसके अलावा एक और बात है, सपोज करो यदि कोई बुजुर्ग है, कोई दिव्यांग है, यदि वो काम लेने पहुंच गया, यदि वो काम मांगने पहुंच गया तो क्या उसको भगा दिया जाएगा? नहीं। काम का प्रावधान, रोजगार का प्रावधान प्रत्येक परिवार के एक व्यक्ति के लिए है, उसको मना नहीं किया जाएगा। उसकी दक्षता और उसकी शारीरिक क्षमता के अनुरूप उसे काम दिया जाएगा। जैसे सोचिए आप क्या काम दे सकते हैं। सपोज करिए कि वहाँ पर महिलाएं कार्य कर रही हैं, अगर महिलाएं हैं तो छोटे बच्चे भी हो सकते हैं, और यदि पाँच से अधिक बच्चे हैं तो जहाँ पर काम हो रहा है वहीं पर एक पालना घर बनाया जाएगा, वहीं पर झूला डाला जाएगा, एक शेड बनाया जाएगा। तो ये दिव्यांग लोग हैं, ये दिव्यांग या बुजुर्ग व्यक्ति हैं, उनको उन बच्चों की देखभाल के लिए लगाया जा सकता है। तो इस तरह से जिस व्यक्ति से किस व्यक्ति से क्या कार्य लेना है यह पंचायत तय कर लेती है और उस आधार पर उनको रोजगार उपलब्ध करा देती है। योजना के क्रियान्वयन के लिए प्रमुख पहलू क्या हैं उनको समझते हैं। योजना के क्रियान्वयन के मुख्य पहलू, सबसे पहला काम पाने की प्रक्रिया। आपको ये मालूम होना चाहिए कि रोजगार गारंटी योजना में काम कैसे हासिल किया जाता है, रोजगार कैसे पाया जाता है। हम उन पहलुओं पर विचार करें उसके पहले आपको मैं बता दूं, रोजगार गारंटी योजना में प्रत्येक परिवार को सौ दिन का कार्य देने की गारंटी दी गई है। उस सौ दिन का कार्य किसको दिया जाना है? उस परिवार के वयस्क व्यक्ति को।
अब उस परिवार में मान लो चार वयस्क व्यक्ति हैं तो वह सौ दिन का बंटवारा उन चारों में कर दिया जाएगा, पच्चीस पच्चीस दिन में चारों काम कर लेंगे। या चाहे तो अगर वो तीन लोग काम नहीं करना चाहते हैं तो एक ही व्यक्ति को सौ दिन का काम दे दिया जाएगा। यदि दो लोग काम करना चाह रहे हैं और दो लोग नहीं करना चाह रहे हैं तो दोनों आपस में चालीस साठ बांट लें, पचास पचास दिन कर लें, जैसा भी निर्धारित हो वो कर सकते हैं। लेकिन शर्त यही है कि एक परिवार को सौ दिन की ही काम की गारंटी होगी। और इस गारंटीड काम को मांगने के लिए क्या प्रक्रिया होती है, चलो हम उसे समझते हैं। काम पाने की प्रक्रिया। प्रत्येक परिवार को ग्राम पंचायत क्षेत्र का स्थायी निवासी होना आवश्यक है। ऐसा नहीं है कि दूसरी ग्राम पंचायत का व्यक्ति है और वो किसी दूसरी ग्राम पंचायत में कार्य करे, ये नहीं होगा। स्थानीय ग्राम पंचायत में परिवार को पंजीकृत कराया जाना आवश्यक होगा। उसका नाम पंजीकृत होना चाहिए। रोजगार के लिए जो सूची बनती है उसमें वह रजिस्टर्ड होना चाहिए व्यक्ति। यदि आपका नाम रजिस्टर्ड नहीं है तो रजिस्टर करवाना पड़ेगा। ग्राम पंचायत से परिवार को जॉब कार्ड भी प्राप्त करना होगा। जॉब कार्ड जो है वह ग्राम पंचायत से प्राप्त होगा। जॉब कार्ड के आधार पर कुशल मानव श्रम करने हेतु आवेदन देना होगा। अब ऐसा नहीं कि आपके पास जॉब कार्ड आ गया तो अब रोजगार देने वाला आपके घर आएगा कि भाई साहब ये रोजगार ले लीजिए। नो, आपको जॉब कार्ड मिल जाएगा पंचायत से। इसके बाद आप जाएंगे और ये बोलेंगे कि हमको काम की आवश्यकता है, आवेदन देंगे, फिर उस आवेदन के आधार पर वो आपको रोजगार उपलब्ध कराएंगे। अकुशल मानव श्रम करने के लिए भी आपको तत्पर होना पड़ेगा। यहाँ पर हमने देख लिया कि काम पाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। किसी भी ग्रामीण को जाकर पंचायत में अपना एक पंजीयन कराना पड़ेगा। पंजीयन कराएंगे, इसके बाद आपको एक जॉब कार्ड मिल जाएगा। उस जॉब कार्ड को लेकर के आप पंचायत में आवेदन देने जाएंगे रोजगार के लिए और फिर पंचायत आपको रोजगार दे देगी। यहाँ पर एक बात आई जॉब कार्ड की, एक नया कार्ड आ गया यहाँ पर। जॉब कार्ड क्या होता है, चलिए हम उसको देख ही लें। अब पंजीकृत परिवारों को ग्राम पंचायत द्वारा रोजगार पत्र अर्थात जॉब कार्ड जारी किया जाता है, जिसमें संबंधितों का पूर्ण विवरण होता है। यह रोजगार पत्र जो है अपने जारी होने की दिनांक से पाँच वर्ष के लिए वैध होता है। देखिए, आपको ये लग रहा होगा पिछले जो हमने भारतीय प्रजातंत्र की कार्यप्रणाली अध्याय पढ़ा उसमें पाँच वर्ष का बड़ा रोल है। भारत में पाँच साल बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे पंचवर्षीय योजना हो, चाहे लोकसभा का कार्यकाल हो, विधानसभा का कार्यकाल हो, संसद का कार्यकाल हो, पाँच साल, ग्राम पंचायत का कार्य हो, पाँच साल। तो रोजगार गारंटी के लिए आपको जो जॉब कार्ड मिला उसकी अवधि भी कितनी है, पाँच साल। तो और प्रत्येक पाँच साल के बाद में यह कार्ड समाप्त हो जाता है और उस समाप्ति के बाद एक माह के अंदर ग्राम पंचायत द्वारा इसे फिर से रिन्यू कर दिया जाता है। जॉब कार्ड के लिए क्या होता है, बीपीएल सर्वे पर आधारित बनता है जॉब कार्ड। जॉब कार्ड में किसी भी प्रकार के परिवर्तन करने के लिए ग्राम पंचायत सक्षम होती है। जॉब कार्ड जो बनाया जाता है उसमें प्रायोरिटी ये होती है कि गरीबी रेखा में रहने वाले लोगों को प्राथमिकता दी जाए। इसके बाद यदि कोई परिवर्तन करना हो तो वो ग्राम पंचायत स्तर पर कर दिया जाता है। अब मान लो हमारा कार्ड गुम जाए या ख़राब हो जाए तो क्या किया जाए, तो भी उसके लिए एक व्यवस्था की गई है। आप एक निर्धारित शुल्क है उसको पंचायत में जमा करिए और नया कार्ड इशू करवा लीजिए, सिंपल। तो इस प्रकार राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना के इस पहले अध्याय में आप लोगों ने काफ़ी कुछ समझ लिया कि गांधी जी के क्या विचार थे, रोजगार गारंटी योजना के उद्देश्य क्या हैं और जॉब कार्ड वगैरह के बारे में आपने समझा कि कार्य किस तरह से हमको, रोजगार हमको किस तरह से मिल सकता है। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे पंचायतों की भूमिका और यदि हम आवेदन करते हैं काम के बारे में और हमको काम नहीं मिलता है तो बेरोजगारी भत्ता कैसे मिलेगा। साथ ही ये पूरे काम में अगर हमें कोई शिकायत करना हो तो शिकायतें कहाँ की जाएं, उनका निपटारा कैसे होगा और इसके अंतर्गत किए जाने वाले कार्यों के बारे में हम अगले वीडियो में अध्ययन करेंगे। तो तब तक आप लोग स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इन प्रश्नावली को हल कीजिए और देखते रहिए e-ClassesByManishSir. जय हिंद।